सौनाली फॉगाट की बेटी यशोधरा को सुरक्षा दी जानी चाहिए इस विशय को लेकर के राज्य महिला आयोग की तरफ से पत्र लिखा गया है डीजी पी हरियाना को क्या कुछ ये वज़य रही इसको लेकर के जानकारी हमारे साथ राज्य महिला आयोग की चेयर परसन रहिनु भाटिया देने के लिए मौजूद है उनसे जानेंगे क्या वज़य रही जो सुरक्षा जो है ये शोद्रा जो की सौनाली फोगाट की बेटी है उन्हें सुरक्षा देने को लेकर का आपकी तरफ से पत्र लिखा गया देखिए आयोग ने ये विचार किया कि ये शोद्रा बहुत छोटी बच्ची है 15 वर्ष की है नाबालिक है औ क्योंकि इस बच्ची ने हर चैनल पर ये बियान दिया है कि मेरी मा को खीर में कुछ मिला के दिया जाता था और मेरी मां उस्तर में तबहत खराब हो जाती थी इस बात को ध्यान में रखते हुए आयोग ने ये फैसला लिया कि डीजी को कहा जाए कि इस बच्ची की तब तक सुरक्षा का ध्यान रखा जाए जब तक जो मुझरिम है वो सिलाखों के पीछे नहीं चले जाते क्या सुरक्षा को लेकर का आगे पत्र आपकी तरफ से लिख दिया गया है क्वारता को इसको लेकर का आगे motion अभी ऐसी koई meeting नहीं हुई प्रणतु मैं एका दिन मैं एंटीजी से फोन पे जरूर बात करूंगी क्योंकि हमारा पत्र गया है तो उसका क्या वो उसका आंसर निकालते हैं लेकिन मैं फिर भी उसके बावजूद एक बार फोनो टॉक भी जरूर करूंगी परिवार की तरफ से ये भी मांग की जा रही है कि नियाय मिलना चाहिए और इसको लेकर के सी बी आई जांचो एक तरफ चाहे गोवा सरकार की बात करे हरियाना सरकार की बात करे बेटी ये शोद्रा जब अपनी मां को कहीं न कहीं मुखागनी देने के बाद ही किस तरीके से अगर किया जाएगा? देखे इस तरह से मांग करना ये शोद्रा का अधिकार बनता है अपनी मां के मुझरिमों को पकड़वाना और उसकी लिए दिमांड करना उसका अधिकार बनता है रही बात सरकार की तो पहले जिस दिन ये हत्या हुई उसके अगले ही दिन माने मुख् देश के अध्यक्ष ओंप्रकाश धनकर जी ने भी ये बात कही थी कि जो गोवा के अध्यक्ष है उन से कहा था कि इस परिवार को पूरी तरह से सयोग दिया जाए और पूरी तरह से जो भी इंक्वाइरी में इनको मदद चाहिए वो की जाए तो सरकार और संगठन दोनों ही इस परिवार को सयोग करने के लिए अतत पर हैं परिवार का ये कहना है कि हम मुख्यमंतरी जी से मिल करके आए मुख्यमंतरी जी ने आशवाशन भी दिया लेकिन गोवा सरकार की तरफ से ये का जा रहा है कि अभी हम पुलिस की ही जांच कराएंगे उसके बाद हम जाद भी जिस तरीके से एक महिला होने कनाते जिस तरीके से घटना घटी है उस पर भी आपका संग्यान जो है यहाँ पर क्या नहीं लगता कि बनता है देखिए सोनाली की हत्या एक दुखत विशे है इसमें कोई दो राय नहीं लेकिन ये गोवा सरकार का दायत्व बनता है कि वो पूरी कारवाई करें आपे देखिए कि दूसरे दिन नाशनल कमिशन फॉर वुमिन की चेय परसन शरीमती रेखा शर्मा जी ने भी अपनी दो यारदर्च हुई और मुझे ऐसे लगता है कि सीबी आई की जो जाच की मांग हो रही है वो भी अनुचित नहीं है अगर परिवार संतुष नहीं है उससे तो सीबी आई के लिए तो मानने मुख्यमंत्री जी ने कहा ही हुआ है प्रंतु गुआ सरकार का ज्यादा दायत तो देखें मुझे ऐसे लगता है कि स्टेट कमिशन का जो दायत्व था कि ये शौदरा का ध्यान रखा जाए वो हमने अपना फर्ज ने भाया है और हम प्रयास करेंगे कि टाइम टू टाइम इसके उपर जानकारी भी लेते रहें और नाशनल कमिशन ने तो अपनी टीम बेज कर पून दायत्व निभाया जिसके बाद FIR दर्ज हुई पुलिस और ज्यादा जो है एक्टिव हुई इस मामले के बाद और रेखा शर्मा जी ने कई बार DG से भी वहाँ पर बात की तो मुझे असल लगता है महिला आयोग चाए वो नाशनल लेवल का है चाए स्टेट ले रिव्यूज में किया गया है उसको ध्यान में रखते हुए DGP हरियाना को राज्य महिला आयोग की तरफ से पत्र लिक करके या शोधरा को सुरक्षा देने की मांग जहां की गई है तो वहीं CBI जाच की मांग को भी अनुचित नहीं बताया जा रहा है यानि CBI जाच भी जा है च जाच में बताया रहा है या जहा जाया है